हेलो स्टूडेंट्स, कल हमने पढ़ा संघ हेमिकॉर्डेटा के बारे में। तो हेमिकॉर्डेटा के बारे में हमने ये पढ़ा था कि जो ये हेमिकॉर्डेटा है ये क्या है, सबसे पहले कशेरुकी संघ में एक उपसंघ के रूप में रखे गए थे, लेकिन बाद में जब ये पता चला कि इनमें रीढ़ की हड्डी यानी कि अरज्जु की नहीं पाई जाती, तो इस कारण इन्हें इस संघ से अलग कर दिया गया था। तो हेमिकॉर्डेटा का जो कॉलर क्षेत्र होता है उसमें अल्प विकसित संरचनाएं होती हैं, इसलिए इसको स्टोमोकॉर्ड कहते हैं, जो पृष्ठरज्जु के समान संरचना है। और इस संघ के प्राणी जो थे वो कृमि के समान थे और समुद्री जीव थे, जिनके अंग तंत्र स्तर था, यानी कि जिनका संगठन जो था वो अंग तंत्र स्तर का था। और ये सब क्या थे, द्विपार्श्व रूप से सममित त्रिकोरिक थे और शरीर इनका बेलनाकार था, शूंड और कॉलर में विभाजित था। परिसंचरण तंत्र बंद प्रकार का पाया जा रहा था इनमें। और सबसे मेन पॉइंट कि जो सूंड ग्रंथि थी वो उत्सर्जी अंग था इनका, यानी कि उत्सर्जन की जो क्रिया होती थी वो सूंड ग्रंथि के द्वारा होती थी और श्वसन क्लोम द्वारा हो रहा था। नर और मादा अलग अलग थे। तो दस संघ हम अपने पढ़ चुके हैं अब तक। अब हमारा नेक्स्ट संघ ग्यारहवां संघ chordata, जिसके बारे में हम अपने लास्ट संघ के बारे में पढ़ेंगे। और ये संघ आपका बहुत बड़ा है क्योंकि <coughs> इस संघ में आपके उपसंघ भी हैं बहुत सारे, यानी कि सबसे बड़ा संघ आपका ये। तो इस संघ के बारे में देखते हैं कि संघ chordata क्या है। तो ये जो संघ chordata है इनको कशेरुकी भी बोलते हैं, तो इनको कशेरुकी या chordata भी कहते हैं। कशेरुकी इन्हें इसलिए कहते हैं क्योंकि इनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है और ये इन प्राणियों की विशेषताएं होती है कि इनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। लेकिन इस संघ के प्राणियों की तीन अलग-अलग विशेषताएं भी हैं कि इनमें एक तो पृष्ठरज्जु पाया जाता है जो कि नोटोकॉर्ड जिसको बोलते हैं, और बाद में मेरुदंड यानी कि वर्टिब्रल कॉलम में बदल जाता है। ये जो नोटोकॉर्ड होता है पृष्ठरज्जु ये कब पाया जाता है, ये पाया जाता है भ्रूण के टाइम पे, जब बच-, जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो उस टाइम पे उसके अंदर नोटोकॉर्ड पाया जाता है जिसको बोलते हैं पृष्ठरज्जु। और धीरे धीरे ये फिर वयस्क होने पर उसमें रीढ़ की हड्डी में यानी कि मेरुदंड वर्टिब्रल कॉलम में बदल जाता है। उसके दूसरी जो चीज़ पाई जाती है वो पाई जाती है पृष्ठ खोखली तंत्रिका रज्जु, जिसको डोर्सल होलो नर्व कॉर्ड कहते हैं। ये क्या करती है, ये ब्रेन और स्पाइन का निर्माण करती है, जिसे सी एन एस होते हैं, ये ब्रेन और स्पाइन का निर्माण करते हैं, पृष्ठ खोखली तंत्रिका रज्जु जिसको बोलते हैं। तीसरा पाया जाता है इसमें युग्मित ग्रंथिल क्लोम छिद्र, जिसको बोलते हैं गिल स्लिट्स। तो ये इस, ये जो संघ है chordata, ये इसकी तीन विशेषताएं हैं इस संघ की। इसमें पृष्ठ रज्जु पाया जाता है, पृष्ठ खोखली तंत्रिका रज्जु पाई जाती है और युग्मित ग्रंथिल क्लोम छिद्र पाए जाते हैं। अब जानते हैं इनके लक्षण के बारे में कि इनके लक्षण क्या हैं। तो इस संघ के जितने भी प्राणी होते हैं वो द्विपार्श्व सममित प्रगुह्य प्राणी होते हैं और इनमें त्रिकोणिक संगठन पाया जाता है। इनकी जो देह भित्ति होती है उसमें तीन जनन स्तर पाए जाते हैं जिसको बोलते हैं एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, यानी कि बाह्य त्वचा, मध्य त्वचा और अंतः त्वचा। ये जो एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म होते हैं, ये जो, ये क्या होती है, एक तो ये बाहरी त्वचा होती है, एक बाहरी स्किन के अंदर एक मध्य स्किन होती है और मध्य स्किन के अंदर अंतः त्वचा होती है, यानी कि जिसको बोलते हैं एंडोडर्म।
उसके बाद इनकी देह भित्ति तीन स्तर से मिलकर बनी होती है। जानेंगे इनके बारे में कि इनमें कौन कौन से प्राणी आते हैं क्या क्या आते हैं। बहुत सारे उपसंग हैं इनके। तो तब हमें ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएँगी कि एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म हमारी है क्या। इनमें अंग तंत्र स्तर का शारीरिक संगठन पाया जाता है, जो कि सारे ही संघ में पाया जा रहा था ऑलमोस्ट खाली शुरू के कुछ संघ छोड़कर। इनमें बंद रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। तो बंद रुधिर बंद रुधिर परिसंचरण तंत्र क्या होता है? मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ कि परिसंचरण तंत्र दो प्रकार का होता है, खुला और बंद। तो आप मुझे कमेंट में ये क्वेश्चन का आंसर दें कि मनुष्य में कौन सा परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, बंद पाया जाता है या खुला हुआ पाया जाता है? तो इनमें बंद रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। बहुत बार मैं आपके सामने डिफाइन भी कर चुकी हूँ कि बंद क्या होता है और खुला हुआ क्या होता है। इनमें जो श्वसन होता है वो वर्णक हीमोग्लोबिन होता है। श्वसन वर्णक हीमोग्लोबिन होता है जो लाल रुधिर कणिकाओं पर पाया जाता है। और जो पाचन होता है इनमें वो बाह्य कोशिकीय होता है, यानी कि इनमें पाचन तंत्र में पाचन ग्रंथियां पूर्ण विकसित होती हैं। एक्स्ट्रा सेलुलर होता है इनमें पाचन, डाइजेशन जो होता है वो एक्स्ट्रा सेलुलर होता है, बाह्य कोशिकाओं द्वारा होता है। ठीक है, अब इनमें उपास्थि पाई जाती है। उपास्थि यानी कि कार्टिलेज व अस्थियों बोन्स से बने अंतःकंकाल एंडोडर्म पाए जाते हैं। उपास्थि पाई जाएगी, अस्थियां पाई जाएँगी और उससे बने अंतःकंकाल पाए जाएँगे इनकी बॉडी के अंदर। यानी कि जितने भी अंग हैं टोटल डेवलपमेंट chordata संघ के अंदर पाया जाता है, कोई अंग ऐसा नहीं है जो इनमें नहीं पाया जाता हो। अब इनमें जो उत्सर्जन होता है, उत्सर्जन के लिए प्रोटो वृक्क, मीजो व मेटानेफ्रिक वृक्क जिसको किडनी बोलते हैं, पाया जाता है। उत्सर्जन यानी कि उत्सर्जन क्या होता है आपका, कि मूत्र त्याग करना, ये सब चीज़ें उत्सर्जन में आती है। यानी कि जो शरीर में एक्स्ट्रा आपकी जो चीज़ें हैं, यानी कि स्वेट, पसीने को निकालना, उत्सर्जन निकालना, ये क्या होता है, ये सारी चीज़ें, ये जो ये होती, मतलब सॉरी, जो पसीना निकलता है, मूत्र त्याग होता है, ये सारी उत्सर्जन की क्रियाएँ होती है। तो ये उत्सर्जन की जो क्रियाएँ होती है प्रोटोवृक्क, मीजो व मेटानेफ्रिक वृक्क द्वारा होती हैं। जो पसीना होता है वो आपके क्लोम छिद्रों द्वारा बाहर निकलता है, जो आपके छिद्र होते हैं रोम छिद्र, स्किन में छोटे छोटे छिद्र बने रहते हैं, शरीर में से पसीना इन्हीं के द्वारा बाहर निकलता है। ठीक है, और नर और मादा जो प्राणी होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। इनमें इनमें लैंगिक जनन होता है तथा परिवर्धन जो होता है इनमें वो अप्रत्यक्ष होता है, यानी कि डायरेक्ट होता है परिवर्धन, तथा कुछ अपवाद में परिवर्धन इनडायरेक्ट भी होता है, यानी कि लार्वावस्था पाई भी जाती है और नहीं भी पाई जाती। दोनों ही बातें बोल सकते हैं कि इनके कुछ प्राणियों में लार्वावस्था पाई जाएगी, कुछ में नहीं पाई जाएगी, कुछ में सीधा जीवी की ही उत्पत्ति होगी। ठीक है, अब ये जो संघ है chordata, इसके तीन उपसंघ है। अब तीन उपसंघ किस लिए कि नोटोकॉर्ड की उपस्थिति के कारण इसके तीन उपसंघ बनाए गए हैं कि नोटोकॉर्ड जो होता है वो अलग-अलग तरीके से पाया जाता है इन तीन उपसंघों में। तो सबसे पहले आता, पहले आता है हमारा यूरोकॉर्डेटा या ट्यूनिकेटा। ये जो ट्यूनिकेटा होता है दूसरा होता है सेफेलोकॉर्डेटा, तीसरा होता है वर्टिब्रेटा। अब ये जो यूरोकॉर्डेटा या ट्यूनिकेटा है, इसमें क्या होता है, इसमें नोटोकॉर्ड लार्वा से लेकर पूंछ तक में पाई जाएगी, यानी जो लार्वा पाया जाएगा उसकी पूंछ में नोटोकॉर्ड पाई जाएगी। सेफेलोकॉर्डेटा जो है इसमें सिर से पूंछ तक व जीवन पर्यंत तक पाई जा सकती है नोटोकॉर्ड, और वर्टिब्रेटा में भ्रूणीय अवस्था में नोटोकॉर्ड पाई जाती है, यानी कि हम वर्टिब्रेट्स हैं। आइए आपकी बात समझ में कि जो मादा होती है, फीमेल्स होती है, फीमेल्स के अंदर जो बच्चा भ्रूण के रूप में रहता है उनमें नोटोकॉर्ड भ्रूणीय अवस्था में पाई जाती है, हम वर्टिब्रेट्स में आते हैं। अभी जो यूरोकॉर्डेटा और सेफेलोकॉर्डेटा है इसको बोलते हैं प्रोटोकॉर्डेटा, यानी कि इन दोनों संघ को प्रोटोकॉर्डेटा भी बोल देते हैं। अब वर्टिब्रेटा भ्रूणीय अवस्था में पाया जाता था, तब वयस्क अवस्था में उपास्थिल या अस्थिल मेरुदंड यानी कि रीढ़ की हड्डी जिसको बोलते हैं, उपास्थिल या अस्थिल मेरुदंड कार्टिलेजिनस और बोनी वर्टिब्रल कॉलम में रूपांतरित हो जाता है। ऐसा बोलते हैं कि इंसान की अगर रीढ़ की हड्डी टूट जाए तो वो पूरा बेकार हो जाता है। तो हमारे जो जीवन का आधार होता है वो रीढ़ की हड्डी होती है, मनुष्य के जीवन का आधार रीढ़ की हड्डी होती है जो उसमें वयस्क अवस्था में पाई जाती है और भ्रूण अवस्था में उसमें नोटोकॉर्ड पाई जाती है। अब जानते हैं उपसंघ के बारे में कि उपसंघ कौन कौन से हैं इसके अंदर। तो इसके अंदर उपसंघ है यूरोकॉर्डेटा या ट्यूनिकेटा। इसका उदाहरण है हर्डवेनिया। उदाहरण मैंने बस आपको उदाहरण बताया, डायग्राम मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि डायग्राम आपके इसमें नहीं पूछे जाते ट्वेल्थ में, सॉरी इलेवेंथ क्लास में। और ये जो आपके डायग्राम्स हैं इनके जो संघ इसमें है उसके वो उदाहरण डायग्राम आपको बीएससी या फिर हायर क्लासेस में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपको उदाहरण बस खाली आप इनके लक्षण ही बताए क्योंकि लक्षण आपके पूछ लिए जाते हैं उपसंघ के। तो ये जो यूरोकॉर्डेटा या ट्यूनिकेटा ये दो शब्दों से मिलकर बना, यूरोज यानी कि टेल, कॉर्डा मीन्स नोटोकॉर्ड, यानी कि इनमें टेल पाई जाएगी पूंछ और नोटोकॉर्ड पाई जाएगी। तो इनके लक्षण है कि ये समुद्र में स्वतंत्र रूप में अकेले या छोटे-छोटे समूहों में पाए जाते हैं, यानी कि इस संघ में जितने भी प्राणी आते हैं वो समुद्र में स्वतंत्र रूप में या फिर अकेले या छोटे-छोटे समूह में पाए जाते हैं। ठीक, कुछ ट्यूनिकेटा की विकास अवस्था में एक एसिडियन टैडपोल लार्वा भी पाई जाती है, यानी कुछ ट्यूनिकेटा ऐसे भी होते हैं उनकी विकास अवस्था में एक एसिडियन टैडपोल लार्वा पाया जाता है। ये जो लार्वा होता है इसकी पूंछ में नोटोकॉर्ड होता है, यानी कि जो हम बात कर रहे थे यूरोकॉर्डेटा के बारे में कि लार्वा की पूंछ में नोटोकॉर्ड पाया जाता है, तो लार्वा की पूंछ में नोटोकॉर्ड होता है जो कायांतरण के आरंभ होने के पश्चात ही गायब हो जाता है और इसके साथ ही प्रौढ़ावस्था में लार्वा की रचनाओं को लोप हो जाता है और ऐसे कायांतरण को पश्चगामी रूपांतरण यानी कि रेट्रोजेनेसिव मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। अब वयस्क का जो शरीर होता है वो नालाकार, गोलाकार व अनियंत्रित होता है और वयस्क में अनेक क्लोम छिद्र पाए जाते हैं।
और उसके बाद एक ठोस गोल गुच्छिका से अनेक तंत्रिका तंत्र का मुख्य भाग होता है। इस गुच्छिका से अनेक तंत्रिकाएं निकलकर शरीर के विभिन्न भागों में फैली रहती है। यानी कि इनमें क्या होता है कि एक ठोस गोल गुच्छिका पाई जाती है। गुच्छिका से अनेक तं, जो तंत्रिका तंत्र होती है उसका एक मुख्य भाग बना हुआ होता है और इस गुच्छिका से जो तंत्रिकाएं निकलती है वो शरीर के विभिन्न भागों में फैली रहती हैं। अब देखते हैं इसके उदाहरण, यानी कि यूरोकॉर्डेटा ट्यूनिकेटा के उदाहरण क्या क्या हैं, इसमें एग्जाम्पल कौन से हैं। तो इसमें एग्जाम्पल आता है ओ आइकोप्लूरा, इसका एग्जाम्पल है। दूसरा इसका साल्पा, तीसरा इसका डोलियोलम, फोर्थ इसका हर्डमेनिया, फिफ्थ इसका एसिडिया, सिक्स इसका पायरोसोमा, यानी कि ये सारे जब प्राणी इसके अंदर पाए जाते हैं। अब आता है नेक्स्ट उपसंघ जिसको बोलते हैं सेफलोकोर्डेटा। अभी जो सेफेलोकोर्डेटा होता है, सिफेलो का मतलब होता है हेड और कॉर्डे का मतलब नोटोकॉर्ड, यानी कि सर से लेकर पूंछ तक, जो मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता चुकी हूँ। अब इनके उदाहरण एग्जाम वो लक्षण देखते हैं कि इनके लक्षण क्या क्या है। तो ये समुद्री जंतु हैं, इनमें नोटोकॉर्ड शरीर के एक सिरे से दूसरे सिरे तक फैला रहता है और इन पे पृष्ठ पर नोटोकॉर्ड के ऊपर नालाकार तंत्रिका रज्जु भी पाई जाती है और ग्रसनी में अनेक क्लोम छिद्र पाए जाते हैं। नर व मादा इनमें अलग अलग होते हैं और उदाहरण है इसका एम्फिऑक्सिस या ब्रैकियोस्टोमा। ठीक, तो मैं आपको chordata संघ के बारे में बता रही थी। chordata में मैंने आपको chordata के भी लक्षण बताए हैं आज, और इसमें जो तीनों संघ उपसंघ इसमें पाए जा रहे हैं यूरोकॉर्डेटा, सेफलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा। तो मैंने यूरोकॉर्डेटा और सेफलोकॉर्डेटा के बारे में आपको बता दिया। वर्टिब्रेटा के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, लेकिन मैं आपको इस संघ के बारे में बता दूं कि ये संघ आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा आपका एग्जाम में पूछा जाता है, तो इस संघ को अच्छे और ध्यान से पढ़ें। और इसीलिए मैं आपको एक एक चीज़ आपकी क्लियर कराती हूँ जिससे कि आपकी समझ में ये बहुत अच्छे से आपको आगे दिक्कत ना हो। जब आप बोर्ड में बैठे हैं ट्वेल्थ क्लास में तो आपको ये दिक्कत ना हो कि हमारे ये पॉइंट छूट गए थे या फिर ये चीज़ हमें पता नहीं थी, ये क्या होता है वो क्या होता है, तो वो सारी चीज़ें आपकी टाइम टू टाइम क्लियर हो जाएँ। टाइम से पहले ही आपके पास काफ़ी टाइम है इन सारी चीज़ों को क्लियर करने का, तो आप बार बार अगर इनका रिवीजन करते रहेंगे तो कुछ भी आपके दिमाग से बाहर नहीं रहेगा, सब आपके दिमाग के अंदर रहेगा और आप चीज़ों को अच्छे से हैंडल कर पाएंगे।